Hello guys, welcome back to EDUCATION IQ। तो आज का जो हमारा लेक्चर होगा वो होगा Padma awards पे। तो रिसेंटली आपको पता है Padma awards की जो है वो अनाउंसमेंट हुई है, काफ़ी सारे लोगों को Padma awards दिए गए हैं। तो आने वाले एग्ज़ाम में आपको इसके रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, जितने भी अपकमिंग एग्ज़ाम आने वाले हैं। तो उसके रिलेटेड मैंने एक ट्रिक बनाया हुआ है, इस ट्रिक को आप लर्न कर लो और आपको लर्न हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि किन लोगों को जो है वो Padma awards मिले हैं, उनके नाम आपके टिप्स पे होंगे, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, हम लोग अपनी ट्रिक पे चलेंगे जो सुपर ट्रिक मैंने बनाया हुआ है, लेकिन उससे पहले हम लोग थोड़ा सा Padma awards के बारे में जान लेंगे, ठीक है। तो Padma awards की जो शुरुआत हुई थी ना, वो हुई थी 1954 में, ठीक है। तीन कैटेगरीज में इनको दिया जाता है। फर्स्ट कैटेगरी है Padma Vibhushan, दूसरी कैटेगरी है Padma bushan और तीसरी कैटेगरी है Padma Shree, ठीक है। उसके बाद बहुत सारी फील्ड में इनको दिया जाता है, जैसे social work, public affairs, literature and education, sports and civil services. तो काफ़ी ज़्यादा जो है वो कैटेगरीज हैं। उसके बाद जो हमारी रिस्पेक्टेड श्रीमती द्रौपदी मुर्मू हैं, उन्होंने अभी कन्फर्ट किया Padma awards 106 लोगों को, ठीक है। तो इसमें 9 लोगों को मिला Padma Vibhushan और सॉरी 6 लोगों को मिला Padma Vibhushan और 9 लोगों को मिला Padma bushan और 91 लोगों को मिला Padma Shri award, ठीक है। तो ये उनके नाम हैं, आप देख सकते हो जिन 6 लोगों को मिला है Padma Vibhushan. तो हम लोग अपने ट्रिक पे चलेंगे जिससे आपको ये 6 नाम जो है वो लर्न हो जाएंगे। तो हमारा ट्रिक क्या है, ये है हमारा ट्रिक। कपिल ने बाल रूप सॉरी कृष्णा ने बाल रूप में यादवों के महल में निवास किया। तो क्या ट्रिक है, आपको ये लाइन लर्न करनी है, कृष्णा ने बाल रूप में यादवों के महल में निवास किया। और जो वर्ड मैंने अंडरलाइन किया हुआ है ना, वो उन लोगों के नाम हैं जिनको Padma Vibhushan मिले हुए हैं। तो हम लोग सीधा चलेंगे उन नामों पे जिनको Padma Vibhushan मिले हुए हैं। ये उन नाम, नाम की लिस्ट आ गई। तो कृष्णा ने बाल रूप में, तो कृष्णा से आ गया एस एम कृष्णा जो तीसरे नंबर पे दिया हुआ है। कृष्णा ने बाल रूप में, तो बाल रूप से आ गया बाल कृष्णा जो फर्स्ट नंबर पे दिया हुआ है। कृष्णा ने बाल रूप में यादवों के महल में, तो यादवों से आ गया मुलायम सिंह यादव, ठीक है। तो कृष्णा ने बाल रूप में यादवों के महल में, महल से आ गया जो चौथे नंबर पे दिया हुआ है श्री दिलीप महल निवास, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मह-, महल में निवास किया, तो निवास से आ गया हमारा जो पांचवें नंबर पे दिया हुआ है श्री निवास। तो इसमें एक नाम बचता है, वो है जाकिर हुसैन। तो आपको कैसे याद रखना है कि ये जो लाइन बोली है ना, कृष्णा ने बाल रूप में यादवों के महल में निवास किया, ये लाइन किसने बोली है, जाकिर हुसैन ने। तो छः के छः नाम आपको जो है वो 100% लर्न हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अभी हम लोग बात करेंगे Padma bushan की। तो इसका ट्रिक भी मैं आपको बताऊंगा, बस आपको एक ही लाइन याद रखनी है। तो कॉमेडियन जो कपिल शर्मा है ना, उसके बारे में क्या बोला जाता है, उसके थ्री, थ्रू आप ये लाइन याद रखोगे। तो उसके बारे में क्या बोला जाता है, कपिल को उसके स्वामी ने बताया कि मंगल पे जाके राम की मूर्ति लगा के दीपक जलाना और कमल का फूल चढ़ाना तो आपका कल्याण होगा और बाहर आ जाओगे। ये लाइन आपको लर्न करनी है, आपको नौ के नौ नाम जो है वो याद हो जाएंगे। अभी जो वर्ड मैंने अंडरलाइन किए हुए हैं वो मैं आपको ऊपर में दिखाऊंगा जिनको अवार्ड मिला है। तो पहला क्या है, कपिल ने कपिल को उसके स्वामी। तो कपिल नाम आपको सीधा सीधा यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, कपिल कपूर। कपिल को उसके स्वामी, तो स्वामी नाम भी आपको दिख रहा है, स्वामी चिन्ना जेयर, ठीक है। तो हो गए कपिल को उसके स्वामी, दो नाम हो गए। ने बताया कि मंगल पे जाके राम की मूर्ति, तो इसमें मंगल आ गया, उसके बाद मूर्ति आ गया और दीपक आ गया, वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो पहला है हमारा मंगल, जो दूसरे नंबर पे लिखा हुआ है मंगलम, ठीक है, मंगलम बिरला, ठीक है। मंगल पे जाके राम, तो राम भी दिया हुआ है, कहाँ दिया हुआ है, जय राम, ठीक है। मंगल पे जाके राम की मूर्ति, मूर्ति भी यहाँ पे सीधा सीधा जो है वो नाम दिया हुआ है सुदन मूर्ति, ठीक है। थोड़ा स्लाइड आगे पीछे हो गया, मैं आपको बताता हूँ। ये देखो सुदन मूर्ति सीधा सीधा दिया हुआ है। तो आगे देखते हैं हम लोग, मूर्ति लगा के दीपक जलाना और कमल के फूल चलाना, तो इसमें कौन कौन सा नाम आ गया, दीपक और कमल। तो दीपक और कमल नाम भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो दीपक सीधा सीधा दिया हुआ है, दीपक दर, ठीक है, दीपक, दीपक दिख गया ना आपको। तो उसके बाद क्या है, दीपक के बाद है कमल, तो कमल भी मैं आपको सीधा सीधा दिखा देता हूँ। तो कमल कहाँ है, कमल तो नाम नहीं है, लेकिन उसकी जगह पे क्या है, कमलेश डी पाटिल। तो कमल से आ गया कमलेश डी पाटिल। उसके बाद क्या है, कमल के फूल चढ़ाना तो आपका कल्याण होगा और बाहर आ जाओगे, कल्याण और बाहर। तो कल्याण से हमारा कौन सा है, S M M S Mrs Suman Kalyanpur, तो कल्याण भी हो गया। और बाहर से हमारा जो फर्स्ट नाम दिया हुआ है बायरप्पा, एस एल बायरप्पा, तो ये भी नाम हो गया। तो दो लाइन याद रखोगे तो Padma Bhushan भी हो जाएगा और Padma Vibhushan भी हो जाएगा, ठीक है। तो इन दो लाइनों को आपको लर्न कर लेना है, रट लेना है, बाकी नाम तो आप इससे ढूंढ लोगे एग्जाम में जो भी आएगा। तो ये था मेरा सिंपल ट्रिक। इसमें Padma Shree का ट्रिक नहीं है क्योंकि वो नौ नाइन्टी वन लोगों को दिया गया है, तो इतना लंबा ट्रिक बनाना जो है वो इतना आसान नहीं है। लेकिन फिर भी अगर इसके लिए आपको ट्रिक चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं आपको ट्रिक प्रोवाइड करवा दूंगा। हालांकि जो Padma Shree है उसके रिलेटेड इतने क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। तो ये था मेरा आज का ट्रिक। अभी आपको क्या करना है, आपको कमेंट बॉक्स में मेरे को बताना है उस लाइन को जो मैंने Padma Vibhushan के लिए आपको बताई थी, उस लाइन को आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, उससे आपको वो लाइन भी लर्न हो जाएगी और आप मुझे फीडबैक भी दे दोगे कि आपको कैसा लगा, ठीक है। बस उस लाइन को लिख दो, मैं समझ जाऊंगा कि वीडियो आपको ठीक लगा है। तो जिसको अच्छा लगा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार, ठीक है।
क्योंकि सब्सक्राइब करोगे तो मैं जो भी नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा ट्रिक का आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, और बेल आइकन को दबा देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और भी अगर आपको ट्रिक के रिलेटेड कुछ वीडियोस चाहिए याद रखने के लिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हो, मैं उन पर वीडियो बना दूंगा। और इस इसकी अगर आपको pdf चाहिए तो इसका टेलीग्राम लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके इसकी pdf जो है वो आपको मिल जाएगी। तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ओके बाय, जय हिंद।